हेलो दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल dj vlog में। मैं हूं अशरफ और दोस्तों आज के इस वीडियो में दोस्तों आप सभी के लेकर आया हूं म्यूजिक टोन के फैक्ट्री में। अब बेसिकली दोस्तों आप सभी की डिमांड थी कि भैया म्यूजिक टोन के जो प्रोडक्ट हैं वो मेड इन इंडिया है, तो कहाँ बनते हैं, कैसे बनते हैं, पूरी डिटेल दिखाइए। और थोड़ा सा मेरे को यहाँ पे इंटरेस्टिंग लगा कि यार कुछ तो अलग कंटेंट आपको देना चाहिए, तो मैं आया हूँ यहाँ पे म्यूजिक टोन के फैक्ट्री में। और अभी पीछे आप देख सकते हैं यहाँ पे डेमो ये पूरा जो है वो सेट्स यहाँ पे रखे हुए हैं। तो इन्हीं सेट्स को जो है वो हम फैक्ट्री में बनते हुए देखेंगे। तो सारे के सारे यहाँ पे मॉडल्स रखे हुए हैं। बेसिकली ये तो मुझे काफी कम लग रहे हैं, लेकिन इनके पास काफी सारी जो है वो लिट्स हैं। और अंदर चल के देखेंगे कि हमें क्या-क्या जो है वो प्रोडक्ट बनते हुए देखने को मिलते हैं, पार्ट जो है वो कौन से यूज कर रहे हैं, क्या क्वालिटी है उनकी, और फिटिंग भी देखेंगे हम। तो पूरी की पूरी जानकारी होने वाली है इस वीडियो में। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। चलते हैं वीडियो की तरफ, चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं आया हूं यहाँ पे म्यूजिक टोन की फैक्ट्री में। तो अभी आप मेरे पीछे देख सकते हैं पूरी फैक्ट्री यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे मेड इन इंडिया कैसे है और क्या है सारा सिस्टम मैं आपको दिखाता हूँ एक एक बाय बाय स्टेप करके। फिटिंग से लेके मैं आपको दिखाने वाला हूँ यहाँ पे इसके अंदर मटेरियल भी, यानी आपको जो अंदर के इंटरनल पार्ट की सारी की सारी डिटेल्स, साथ में मटेरियल क्या है कैसे है, और यहाँ पे काफ़ी सारी डिटेल भी होने वाली है, मतलब आपको नॉलेज भी थोड़ी इस वीडियो में मिलने वाली है, तो एंड तक बने रहना। चलिए यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको फर्स्ट स्टेप जो है वो दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे भी देख सकते हैं ये जो है वो यहाँ पे पीसीबी का काम हो रहा है, तो भैया हमारे लगे हुए हैं। और ये जो पीसीबी होती है बेसिकली सिंपल ऐसी होती है, ये पूरी प्रॉपर मेड इन इंडिया होती है। ये आप देख सकते हैं पीसीबी की मोटाई भी जो है वो अच्छी खासी रखी जाती है। जैसे कि आपको पता है कि म्यूजिक टोन नाम आपको पता है कि वहाँ पर क्वालिटी से कोई समझौता नहीं करा जाता है। तो आप यहाँ पे जो है वो पीसीबी बोर्ड की क्वालिटी देखते हैं। तो ये सिंपल पूरी पीसीबी बोर्ड होती है, बस इस पे जो है वो नंबर्स होते हैं। अब लेकिन यहाँ पे इसमें खेल क्या है दोस्तों कि इतने ज़्यादा एक्सपीरियंस होने पे इनको पता रहता है कि कौन सा पार्ट जो है वो कौन सा रेसिस्टेंस है, क्या सिस्टम है, वो सारा का सारा बस मतलब एक तरीके से मशीनरी कह लीजिए आप उनके हाथ का है। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी फास्ट काम हो रहा है। तो ये शोल्डरिंग हो रही है अभी। पीसीबी में पहले आ, जो है वो आ, पहले जितने भी पार्ट्स होते हैं वो सारे लगा लिए जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे फटाफट से शोल्डरिंग करके और इनको थोड़ी सी और फिनिशिंग देके फिर यहाँ से आगे डिस्पैच होता है। तो ये हो गया। अभी मैं आपको आगे दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे भी थोड़ी सी फिटिंग जो है वो चल रही है। तो ये जो है वो पीसीबी एक है, ये छोटी पीसीबी भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है एम नाइन सिक्स ज़ीरो एट। तो ये जो पीसीबी होती है पूरी फिट होती है। अभी यहाँ पे कैपेसिटर प्लस ये रेसिस्टेंस जो है वो लगाई जा रही है। तो 10 वाट की यहाँ पे आप देख सकते हैं रेसिस्टेंस और ये कैपेसिटर ये यहाँ पे लगाए जाते हैं। तो अब ये जितने भी पार्ट्स हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये सारे पार्ट्स यहाँ पे रखे हुए हैं। तो ये ऑलरेडी इनके पास सारे पूरा पार्ट्स होता है। पीछे आप देख सकते हैं पूरा पार्ट्स का रैक आप देख सकते हैं, मतलब यहीं आपको फैक्ट्री के अंदर सारे पार्ट्स से लेके हर एक चीज़ें जो है वो यहीं देखने को मिलेंगी। तो ये पूरा पार्ट्स आप देख सकते हैं। अभी मैं और आपको आगे बढ़ाता हूँ, यहाँ पे देखिए तो ये पहला सेक्शन, ये दूसरा सेक्शन हो गया, अभी तीसरा सेक्शन हो गया, जहाँ पे ये फिटिंग्स का थोड़ा सा यानी हीट सिंक पे है या फिर आप कह लीजिए जो आईसीज लगती है हीट सिंक पे या ट्रांजिस्टर्स लगते हैं, उनके लिए यहाँ पे काम हो रहा है। तो अभी भैया देख सकते हैं यहाँ पे टाइट कर रहे हैं। तो सारी की सारी चीज़ें आपको ऑन the table यानी एक पूरा लाइन वाइज होता है पूरा काम। तो यहाँ पे ये हीट सिंक दे सकते हैं। ये भी मेड इन इंडिया है दोस्तों, इस बात का आपको ध्यान देना है कि मतलब इसके अंदर जो बोल्ट भी लग रहा है वो भी यहाँ पे मेड इन इंडिया और म्यूजिक टोन की तरफ से ही आता है। तो ये क्वालिटी आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो ये सारे पीसीबी यहाँ पे रेडी जो है वो रखे हुए हैं। तो ये एक एक करके सारी चीज़ें जो है वो आप दे सकते हैं। ये आगे पीछे देख सकते हैं। अभी इसके अंदर शोल्डरिंग होना बाकी है। तो यहाँ पे पूरा आ, फिट करने के बाद इसको आ, कट कर दिया जाता है, नहीं जो आगे जो एक्स्ट्रा चीज़ें होती है उसको कट करके फिर ये शोल्डरिंग के लिए आगे जाता है। तो मैं आगे आपको दिखाता हूँ ये जो काम है ये कैसे हो रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए मैं कह रहा हूँ ना, परफेक्शन जैसे मशीनरी है सेम वैसे ही काम हो रहा है यहाँ पे, परफेक्शन है पूरा यहाँ पे। और ये आप देख सकते हैं ये कटिंग होती है, इसके अंदर ये जितने भी रेसिस्टेंस है ये सारी लगी हुई है और रेसिस्टेंस को ऐसे मोड़ा जाता है और यहाँ पे ये इनको कट कर दिया जाता है कुछ इस टाइप से, देख सकते हैं। और फिर ये आगे जो है वो प्रोसेस हो जाती है। यहाँ पे जैसे कि मैंने फर्स्ट बेंच दिखाया था कि शोल्डरिंग के लिए वो आगे फिर प्रोसेस हो जाती है। फिर ये सारा कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे हीट सिंक लगने के बाद वो सारा चीज़ जाती है वो यहाँ पे। तो आप ये फिटिंग दे सकते हैं, amplifier की कुछ फिटिंग्स हो रही हैं। तो यहाँ पे देखिए ये सारी की सारी फिटिंग्स में भी आप भैया आपका रोहित नाम होगा, तो रोहित इनका नाम है। देखिए पीछे पूरा लिखा हुआ है रोहित कि फिटिंग कौन कर रहा है, वायरिंग कौन कर रहा है, टेस्टिंग कौन है, ये सारी की सारी डिटेल इस स्टिकर पे मेंशन रहती है। तो ये सारी फिटिंग जो है वो आप यहाँ पे देखने को मिल जाती है। बहुत सारे सामान है, पूरी मशीनरी रहती है भैया के पास। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं कैबिनेट्स में ये पूरे फिटिंग के लिए रखी हुई है। यहाँ पे आप देखिए ये पूरी फिटिंग्स के लिए बिल्कुल रेडी है। कुछ पार्ट्स लग चुके हैं, कुछ पार्ट्स जो हैं वो लगना बाकी हैं। तो ये पूरी फिटिंग अभी चल रही है। और यहाँ पे ये आप देख सकते हैं सेट्स यहाँ पे रखे हुए हैं। ये एम टी बारह सौ है मेरे ख्याल से, ये वाला जो मॉडल है वो बारह सौ है। तो ये सारे मॉडल्स आप देख सकते हैं एक एक करके यहाँ से फिट होके सारा का सारा जाते हैं। अभी ये देखिए कैबिनेट है, ये देखिए कैबिनेट है पूरा। मैं आपको अंदर अंदर तक की डिटेल दे रहा हूँ। और पेंट की क्वालिटी से लेके आप एक एक चीज़ें जो है वो यहाँ पे बारीक से बारीक चीज़ें देख सकते हैं इसमें। ये देखिए ये पूरा कैबिनेट होता है, फिर कैबिनेट इनके पास भैया के पास जाता है, रोहित भैया के पास, और फिर रोहित भैया जो है वो फिट करते हैं। फिर आगे मैं आपको दिखाता हूँ जो कि फ्रंट पैनल पे यहाँ पे काम हो रहा है। ये एलईडी इंडिकेटर जो है वो टाइट हो रहे हैं, तो आप यहाँ पे एलईडी इंडिकेटर देख रहे हैं। और ये कुछ इस टाइप से जो है वो देख सकते हैं, ये ठीक है यहाँ पे मेंशन है, पूरा डिटेल रहता है भैया के पास कि कौन सा क्या फिटिंग हो रहा है। बाकी छोटे सेट्स हो जाते हैं बेसिकली दोस्तों, जैसे कि छोटे सेट्स का मैंने आपको वहाँ पे दिखाया था कि वो पीसीबी भी जो होता है वो फिटिंग हो रही है, तो ये छोटे सेट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। तो ये जो है वो छोटे सेट्स हैं। और यहाँ पे भैया पीछे जो है वो टर्मिनल सॉकेट्स भी जो है वो फिट कर रहे हैं। तो एग्जैक्टली सारी चीज़ें जो हैं वो काम चलती है। एम टी बारह सौ के जैसे कि मैंने बताया, ये एम टी बारह सौ मॉडल है और इसका ये पूरी फिटिंग चल रही है। तो क्वालिटी वाइज और यहाँ पे मैं बात करूँगी, देखिए सॉकेट्स की क्वालिटी भी मेरे को काफ़ी अच्छी यहाँ पे देखने को मिल जाती है।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इनपुट हो जाता है, इस पर भी पीसीबी लगा रखा है, कोई डायरेक्ट वायर नहीं है, पीसीबी लगा के उसके बाद वायर का काम करा जाता है। फिर ये लाइन का हो गया, यानी टीएस जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कॉमन दो चार ओम्स हो गया। तो पूरा का पूरा made in India quality wise काफ़ी जो है वो उमदा मुझे देखने को मिल रहा है। तो ये तो हो गया काम। और बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया पूरा मेड इन इंडिया रखने की कोशिश है, नोब्स तक यहाँ पे ही बनाई जाती है, कोई बाहर से ज़्यादा इंपोर्ट का कोई काम नहीं है। कोशिश यही करा जाता है कि पूरा मेड इन इंडिया हो। तो ये सारा सारा सामान यहाँ पे रखा हुआ देखने को मिल जाता है। पीछे की जो स्ट्रिप्स थी वो आप देख लीजिए, वो भी यहाँ पे आप देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आगे का जो स्टेप है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे कुछ फ्रंट पैनल्स जो है वो पड़े हुए हैं और ये आप देख सकते हैं ये फ्रंट पैनल जो है वो यहाँ पे रखे हुए हैं। इसको भी हम एक बार खोल के देख लेते हैं। यूएसबी 300N पड़ा हुआ है और डीपीए 570 पड़े हुए हैं। बहुत सारे यहाँ पे म्यूजिक के ही मॉडल्स हमें देखने को मिल जाते हैं। तो ये भी फ्रंट पैनल पड़ा हुआ है, ये भी म्यूजिक टोन का आप देख सकते हैं। काफ़ी सारे यहीं से सारी चीज़ें जो हैं वो बन के निकलती है। तो इसके अंदर पूरे फ्रंट पैनल और बैक पैनल यहाँ पे रखे हुए हैं इस पूरे रैक में। और ओवरऑल दोस्तों अभी मैं आपको लेके चलता हूँ, ये तो एक लाइन मैंने आपको दिखाई, अभी ऐसे तीन और लाइन हैं जहाँ पे आपको फिटिंग, वायरिंग और भी बहुत सारी चीज़ें हैं वो देखनी बाकी हैं। तो चलिए, तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो तो एक लाइन थी, अभी ये दूसरी लाइन आ गई है। अभी मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि कौन सा काम चल रहा है। अभी बेसिकली आप देख सकते हैं हीट सिंक पे यहाँ पे ट्रांजिस्टर्स फिट हो रहे हैं। अभी मैं ट्रांजिस्टर की बात आई है तो मैं आपको एक चीज़ दिखाई देता हूँ। तो ये ट्रांजिस्टर्स देख सकते हैं, शायद ही आपने ये बॉक्स किसी यूट्यूब पे या फिर कहीं आ, किसी ऑनलाइन पे भी नहीं देखा होगा। ये बॉक्स मैं आज आपको दिखा रहा हूँ तोशिबा के ओरिजिनल यहाँ पे ट्रांजिस्टर्स, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है बावन सौ, ठीक है ना, और ये है 1943। अभी मैं आपको 500-500 पीस का है, आप ध्यान दीजिएगा ये 500-500 पीस का है और मैं इसको अनबॉक्स करके भी आपको दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे ये तोशिबा के जो है वो आ, पूरी पूरी सील होती है, तो ये सील मैंने ब्रेक करी और यहाँ पे ये ओरिजिनल, ये देखिए जापान, असेंबल्ड इन जापान और सारे डिफ्यूज्ड इन जापान, सारी चीज़ें हैं वो यहाँ पे मेंशन करी हुई हैं। और ये आ जाती है कुछ इस टाइप से इसकी पैकिंग, ये यहाँ पे, और ये आ जाती है हमारी तोशिबा की ट्रांजिस्टर्स ओरिजिनल। तो ये जो है वो सारा आप कोशिश आप देखिए, मतलब काफ़ी आपको अलग चीज़ यहाँ पे देखने को मिल रही है। ये आपने किसी चैनल पे या फिर कहीं ऑनलाइन भी नहीं देखा होगा। तो ये मैं इसमें से एक पीस निकालता हूँ और ये आपको फोकस अभी करते हैं। ये देखिए बावन सौ तोशिबा के जापान। तो ये आप देख सकते हैं, ऐसे ये 1943 हो जाते हैं। 1943 भी जो है वो मैं आपको ओपन करके ही दिखा देता हूँ। ये देखिए ये आ जाता है दोस्तों 1943 ओरिजिनल जापान।
तो ये ट्रांजिस्टर जो हैं, ये ट्रांजिस्टर या फिर आप मॉसफेट कह लीजिए, जो आपको बेटर लगता हो, ये यहाँ पे इस हीट सिंक पे फिट होते हैं और ये पूरी फिटिंग होती है। ये देख लीजिए, यहाँ पे पूरी फिटिंग होती है। इस साइड लगे हुए हैं ट्रांजिस्टर्स और ऊपर यहाँ पे आप देख सकते हैं पॉइंट फाइव वाट की वाइट कलर की रेसिस्टेंस भी यहाँ पे लगी हुई है। और भैया आप फिटिंग दिखाते हैं अभी, यहाँ पे देखिए, तो ये फिटिंग हो जाती है इसमें। ये हीट सिंक देख सकते हैं, ये भी रखी हुई है यहाँ पे, ये हीट सिंक हो जाती है। ये हीट सिंक जाती है भैया के पास और यहाँ पे भैया इनको फिट कर देते हैं एक एक करके। और सारा का सारा काम जो है वो जैसे कि मैंने आपको बताया पूरा मशीनरी से होता है, मतलब हाथ जो है वो पूरा मशीनरी टाइप से है। और ये तो हो गया अभी हीट सिंक, ये एम टी बारह सौ का है ना भैया?
हाँ जी।
एम टी बारह सौ का ही है, ज़्यादा ध्यान रखिएगा, एम टी बारह सौ के मॉडल का है ये। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ वायरिंग, इनकी वायरिंग कैसे हो रही है वो भी चलिए देखते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि वायरिंग अभी हम देखते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी बंडल जो है वो वायरिंग की है। अब ये कलर कोडिंग पे सारा काम होता है भैया, यहाँ पे जो है वो वायरिंग सब देख सकते हैं किस टाइप से करी जा रही है। ये amplifier की वायरिंग हो रही है और एक एक वायर को जो है वो बहुत ध्यान से शोल्डरिंग करके, पेस्टिंग करके उसके बाद शोल्डरिंग करा जाता है। ये देखिए ये शोल्डरिंग हो चुका है इसमें और बाकी वायर्स भी जो हैं वो लगाई जाती हैं। और इसमें दोस्तों इस बात का भी ध्यान दिया जाता है कंपनी की तरफ से कि ये जो स्लीव्स होती हैं, अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हीट सिंक से स्लीव्स होती हैं, तो अलग-अलग टाइप से, यानी amplifier अगर आपको जानना है किसी भी ब्रांड का कि वो कैसा परफॉर्मेंस करने वाला है, एक बार आप उसका ढक्कन खोल लीजिए और उसकी फिटिंग्स को देख लीजिए। अगर फिनिशिंग बढ़िया है तो वो amplifier वाकई में परफॉर्मेंस अच्छा करेगा, क्योंकि कंपनी का ये कहना होता है कि वायरिंग जो है कभी भी आपको रिपेयरिंग पे या फिर सर्विस आप करते हैं तो कभी भी कोई दिक्कत ना आए, एक एक वायर आपको साफ दिखे और अच्छी क्वालिटी के वायर यूज़ करी जाए ताकि लाव यानी लॉन्ग लाइफ जो है वो उसकी बनी रहे, लाइफ जो है वो ज़्यादा बनी रहे। तो अभी आप यहाँ पे वायरिंग की क्वालिटी दे सकते हैं, ये सारी वायर्स यहाँ पे रखी हुई हैं और भैया यहाँ पे फिटिंग कर रहे हैं। इसके आगे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कैबिनेट जो है वो यहाँ पे चल रहा है अभी काम। ये भैया कौन सा मॉडल है ये?
ये एस पी है एस पी चार हज़ार।
और एस पी चार हज़ार का जो है वो चल रहा है। ये पूरा हीट सिंक पे जो है वो आप देख सकते हैं ये काम है पूरा। और यहाँ पे ये रिले जो है इसका पूरा बोर्ड हो जाता है दोस्तों। ये पीछे की वायरिंग हो जाती है। ये जैसे कि मैंने बताया इनपुट आउटपुट सेक्शन की वायरिंग हो गई यहाँ पे। इस पर भी काफ़ी हैवी जो है वो वायर यूज़ करी जाती है। इतनी जनरली मैंने मार्केट पे इतनी मोटी वायर नहीं देखी है इनपुट और आउटपुट में। नॉर्मली जो है वो ऐसी वाली वायर यूज़ करी जाती है। अगर आप नॉर्मली किसी भी amplifier में खोलेंगे तो आपको ऐसा देखने में, बाकी ये सायरन वाला हो जाता है जैसे कि मैंने वहाँ पर आपको दिखाया था, इसकी भी वायरिंग अभी चल रही है ये ट्रांसफॉर्मर से, और ये सायरन वाला amplifier हो जाता है। और आगे ये फिटिंग जो है वो चल रही है। और आगे ये वाला जो मॉडल है ये ढाई सौ से तीन सौ वाट का है। कितने वाट का है ये सर? तीन सौ वाट का जो है वो यहाँ पे चल रहा है। तो इसके अंदर दो ट्रांसफार्मर है, ए पी तीन सौ जो है उसका मॉडल नंबर है। तो इसकी भी वायरिंग चल रही है यहाँ पे। तो वायरिंग से लेके सारी चीज़ें जो है वो आपको ऑन टेबल, ये पूरी की पूरी जो टेबल है आप पीछे जाके दे सकते हैं, ये पूरी वायरिंग की टेबल है। तो ये सारी फिटिंग एक एक करके जो है वो चलती रहती है। और दोस्तों जैसे कि amplifier की जान यानी उसका दिल आप कह सकते हैं, वो है यहाँ पे ट्रांसफार्मर। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ट्रांसफार्मर रखे हैं। तो इन्हीं में से मैंने कोई ये एक पीस उठा लिया है जिसपे ए पी बारह सौ मेंशन है, और यहाँ पे मैं इसको भी अनबॉक्स करवा लेता हूँ भैया से।
और इसकी क्वालिटी देखते हैं अभी कैसी है, जो कि इसी इसी में लगा हुआ है। तो यहाँ पे अभी देख सकते हैं ये ये वाला जो ट्रांसफार्मर वो इसी के अंदर लगा हुआ है और वायरिंग पे भी स्लीव जो है वो चढ़ा के दी जाती है। अगर मैं वैल्यू की बात करूँ दोस्तों तो हम यहाँ पे देख सकते हैं आउटपुट जो है वो पैंसठ ज़ीरो पैंसठ का लगाया गया है। ये कितने वाट का भी है amplifier?
बारह सौ।
बारह सौ वाट में पैंसठ ज़ीरो पैंसठ का जो है वो ट्रांसफार्मर लगाया जा रहा है, तो मतलब आप क्वालिटी दे सकते हैं। और सारी चीज़ें हैं वो मेंशन है। ज़ीरो से लेके टू फोर्टी वोल्टेज तक भी काम करता है ये। रेड रेड बहुत सारी चीज़ें हैं वो उसकी चीज़ें जो है वो मेंशन है। तो नॉर्मली अगर आ, आपका इलेक्ट्रिसिटी भी थोड़ा बहुत जो है वो ऊपर जाता है, यानी तो नॉर्मली आप 220 पे चलाते हैं, 230 पे चलाते हैं, थोड़ा बहुत भी ऊपर जाता है तो ऐसे ट्रांसफार्मर और ऐसी क्वालिटी जो है वो amplifier की वो उसको रोक लेगी। तो ये क्वालिटी आप देख सकते हैं ट्रांसफार्मर की, कॉपर में होते हैं, ये यहीं बनाए जाते हैं, इंडिया में ही बनाया जाता है, एक ही रूफ में सारी चीज़ें जो है वो काम चलती हैं। तो ये amplifier का जो है वो फिट हो सकता है। 1200 वाट के amplifier में ये ट्रांसफार्मर लगाया जा रहा है, तो आप जो है वो क्वालिटी की आ, सोच जो है वो क्वालिटी सोच सकते हैं कि वो किस लेवल की होने वाली है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने दिखाया आपको यहाँ पे ट्रांसफार्मर, अब ट्रांसफार्मर के बाद जो स्टेप होता है वो होता है पावर सप्लाई का पीसीबी बोर्ड और इस पर लगे हुए कैपेसिटर्स। तो इनका मैं बात करूँ तो ये जो है वो आ, ये वाला जो आप कैपेसिटर देख रहे हैं ये पीसीबी के साथ में ये आ जाता है एम टी बारह सौ पे। तो यहाँ पे ये आ, जो इनकी वैल्यू है वो दे सकते हैं सैंतालीस सौ यू एफ हंड्रेड वोल्ट के इसके अंदर यूज़ करे जाते हैं। यहीं पे अगर मैं बात करूँ तो ये आ जाता है एम टी पाँच हज़ार, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस और दो बारह, बारह ट्रांजिस्टर, बारह कैपेसिटर का जो है वो यूज़ करा जाता है। इनकी भी वैल्यू जो है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सेम वैल्यू है यहाँ पे छः हज़ार आठ सौ यू एफ और हंड्रेड वोल्ट में इसमें यूज़ करा जाता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको जो है वो सारी डिटेल जो है वो मेंशन रहेगी। दो रिले हो जाती हैं दोस्तों, और पीसीबी बोर्ड की आप क्वालिटी यहाँ पे देख सकते हैं किस टाइप से ये पूरी की पूरी इसकी पावर सप्लाई हो जाती है। और ट्रांसफार्मर मैं आपको दिखा चुका हूँ। और इसके अलावा जो नेक्स्ट स्टेप है और भी amplifier के अंदर का वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको दिखाया पूरी फिटिंग्स, पीसीबी, फिर वायरिंग, फिर यहाँ पे मॉस्फेट्स भी दिखाए यानी ट्रांजिस्टर्स भी दिखाए। और यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि पेज जो है वो यानी ट्रांसफार्मर को रोकने के लिए जो पेज हैं वो कौन से यूज़ करे जाते हैं, बोल्ट कौन से यूज़ करे जाते हैं। उसके बाद में सब फिटिंग होने के बाद में नेक्स्ट स्टेप जो आता है कंपनी से बाहर यानी पैकिंग होने से पहले जो स्टेप होता है वो होता है दोस्तों यहाँ पे टेस्टिंग का। तो यहाँ पे जितने भी मीटर्स हैं, ये मशीनरी है जो दे सकते हैं, वहाँ पे ऑसिलोस्कोप भी रखा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं वोल्टेज के लिए रखा हुआ है। ये आता है फ्रिक्वेंसी आउटपुट, यानी फ्रिक्वेंसी के हिसाब अपने हिसाब से जो है वो फ्रिक्वेंसी इस पे सेट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे सारे मीटर्स जो है वो मेंशन करे हुए हैं, आउटपुट वोल्टेज कितना जा रहा है, इनपुट कितना जा रहा है, वो सारी डिटेल यहीं पे होती है। तो अभी ये एक जो है वो सेट रखा हुआ है, यहाँ पे ये मेन नोब हो जाता है, नहीं मास्टर हो जाता है, फिर इनके मिड हाई और लो के जो है वो तीन हो जाते हैं। तो इस पर अभी हम चेक करते हैं कि ये कैसे वर्क करता है। तो भैया सबसे पहले आप क्या चीज़ें जो है इसके अंदर चेक करते हैं?
सबसे पहले तो हम इसकी सप्लाई चेक करते हैं, ठीक है, करंट चेक करते हैं, उसके बाद हम सिग्नल चेक करते हैं, इसका आउटपुट देखते हैं इसकी।
पावर सप्लाई चेक करते हैं, करंट हो गया, ओके। तो इनपुट के हिसाब से ही जो आप देखते हैं, अभी ये आउटपुट कितना दे रहा है यहाँ पे,
हाँ जी, ये आपके सर बारह सौ से ऊपर तेरह सौ वाट दे रहा है ऐसे बारह, ये एम्पियर दे रहा है ये।
वोल्टेज में कितना दे रहा है ये?
हाँ जी, साढ़े पाँच एम्पियर ये करंट ले रहा है, ठीक है।
एम्पियर है, ओके ठीक है, साढ़े पाँच एम्पियर हो गया।
और ये अपने ये आउटपुट यहाँ से एसी एसी मिली वोल्ट आ गए।
सिक्सटी एसी एसी समझ गया मैं, समझ गया।
हाँ जी बाकी आउटपुट सर
तो जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया था कि आप कन्वर्ट कर सकते हैं सिक्सटी इंटू सिक्सटी अपॉन में कितने ओम्स पे ये?
ये टू ओम्स पे टू ओम्स पे टू ओम्स
टू टू ओम्स पे ये जो है वो sixty into sixty into two divide by two ohms कर लीजिएगा तो आपको जो है पावर समझ में आ जाएगी। बाकी यहाँ पे डमी लोड के लिए जो है वो यहाँ पे लगाया हुआ है पूरा, ये डमी लोड है।
ये लोड है।
और इस पे अगर amplifier चेक हो गया ना तो मतलब आपको कहीं पे भी कोई भी amplifier जो है वो धोखा नहीं देगा। अभी इसमें से देख सकते हैं बिल्कुल हल्की सी आवाज़ आ रही है, तो वो उसी के लोड की आवाज़ होती है। तो इस पर पूरा लोड डाला जाता है डमी लोड पे। ये ऑसिलोस्कोप पे जो है वो फ्रिक्वेंसी ग्राफ चल रहा है अभी, ये ये फ्रिक्वेंसी ग्राफ चल रहा है पूरा। और इस पर अगर मैं कुछ चेंज करता हूँ, ये देखिए,
बस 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 बस।
ये आप देख सकते हैं, ये हो गया फ्रिक्वेंसी ग्राफ इसका। और टीएसडी हो गया, सारी चीज़ें हैं, वो एस एन रेशियो हो गया इसका, और आउटपुट वोल्टेज कितना दे रहा है, सेंसिटिविटी क्या है, वो सारी चीज़ें जो वो यहीं से निकल के जाती हैं। फिर यहाँ से पास करते हैं भैया, आप फिर पास करते हैं तो फिर कुछ इसमें मार्का करते हैं।
ये देखते हैं पास होकर स्टिकर आते हैं, अपने सिग्नेचर करते हैं इसमें।
ओके ओके, तो यहाँ पे ये जैसे कि मैंने बताया चेकिंग फिटिंग तो रोहित भाई कर रहे हैं, और यहाँ पे फिर वायरिंग होती है। फिर टेस्टिंग के बाद जब ये पास कर देते हैं भैया तो टेस्टिंग होता है, और एक ये यहाँ पे स्टिकर आ जाता है।
फाइनल
स्टिकर लगाने के बाद फिर ये इस पे कर, इसको यानी ऊपर से जो है वो बोर्ड लगा के ढक्कन इसका पूरा कस के उसके बाद जाता है पैकिंग के लिए। तो मैं पैकिंग आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे ये पैकिंग चल रही है अभी, और इसके अंदर आपको देख सकते हैं पैकिंग में बहुत सारी आपको की चेन भी जो है वो म्यूजिक टोन की यहाँ पे मिल जाती है। तो मैं आपको ओपन करके दिखाई देता हूँ। तो ये जो है की की चेन काफ़ी अच्छी लग रही है मुझे यहाँ पे, म्यूजिक टोन साउंड सिस्टम और वेबसाइट भी यहाँ पे मेंशन है। और ये वाली चीज़ें जो है वो आप देख सकते हैं, यानी ये हमारा एम टी बारह सौ है मॉडल। तो इसकी पूरी की पूरी आपको डिटेल जो है वो यहाँ पे पावर रेटिंग्स मिल जाती हैं। जैसे कि मैंने बताया कि चेकिंग होने से पहले ये सारी चीज़ें जो है वो चेक करी जाती हैं कि ये पैरामीटर्स आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। अगर आ रहे हो तो ठीक है, नहीं आ रहे हो तो उसको फिर दोबारा भेजा जाता, जाता है, नहीं पीछे जो है वो यूनिट को भेजा जाता है। वेट वेट सब चीज़ें जो है वो मेंशन है। बाकी और भी मॉडल जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं म्यूजिक के, उसके लिए भी आपको ये कैटलॉग जो है वो मिल जाती है, एक पूरी कैटलॉग होती है ये देख सकते हैं। और ये पूरा पॉली बैग में। और भैया की मुझे यहाँ पे सबसे अच्छी बात ये लगती है कि फ्यूज़ आप डालते हैं, वो फ्यूज़ दिखाइए भैया, फ्यूज़ कहाँ पे? वो फ्यूज़ जो है वो आप बहुत वो अच्छा लगता है। और फ्यूज़ डालने का मतलब इनका ये मुझे एक अच्छा लगा कि कोई दूर दराज इलाके में, जैसे कि यहाँ पे ये आ गए फ्यूज़, तो ये जो फ्यूज़ डालने का मतलब है कि आप ज़रे से फ्यूज़ के लिए इतना परेशान ना हो, क्योंकि आप वायरिंग डालते हैं तो वही फिर प्रॉब्लम हो जाते हैं। तो ये दो फ्यूज़ जो है वो आपको डाल के दिए जाते हैं कि फ्यूज़ अगर उड़ता है तो आपको फ्यूज़ के लिए कहीं दूर जाना ना पड़े। तो काफ़ी सोच समझ के जो है वो पैकिंग करी जाती है, बहुत सारी चीज़ें देख के ही करी जाती है। फिर ये बॉक्स आ जाता है, भाई एक बारी पैकिंग करके डाल के दिखाई। और जैसे कि दोस्तों मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि पैकिंग अभी हम करते हैं, तो ये जो है भैया पैकिंग कर रहे हैं, करिए भैया पैकिंग, एक बारी पैकिंग करके भी दिखा दीजिए कि आप कैसे पैकिंग करते हैं। तो नीचे ये फॉर्म जाती है। बेसिकली ये जो फॉर्म है दोस्तों, ये फॉर्म मैं ज़्यादातर जो है वो काफ़ी जो प्रीमियम सेगमेंट की जो पैकिंग होती है उनमें देखता हूँ। तो ये फॉर्म टूटती नहीं है, अगर आप इसको गिराते भी हैं तो ये गिरेगी नहीं। अभी यहाँ पे जो है वो सेटअप दे सकते हैं, तो काफ़ी भारी सेट है ये।
इसके अंदर जाता है, फिर ये वाली जो है वो फॉर्म लग जाती है ऊपर से, और ये जो है वो सामान पूरा ये ऐसे पैक होके आपके पास फिर पहुंचता है। अभी मैं इस पर टेप टेप वेप जो है वो भी लगवा के उसके बाद मैं आपको थोड़ी सी इसकी जो है टेस्टिंग दिखाता हूँ, और टेस्टिंग कैसी होगी वो आप देख लीजिए। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये सेट हमारा हो गया है पैक। अभी मैं इसकी पैकिंग की थोड़ी सी आपको जो है वो टेस्टिंग कराता हूँ। तो भैया को मुझे बुलाना पड़ेगा क्योंकि जैसे कि सेट मैंने बताया यहाँ पे पच्चीस छब्बीस किलो का ये सेट है। तो यहाँ पे भैया उठाते हैं इसको यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं इसको इतने ऊपर से आप देख सकते हैं कितना ऊपर है, और यहाँ से छोड़ते हैं भैया वन टू थ्री, तो यहाँ पे देख सकते हैं। और ये गिरने के बाद जंप हुआ तो इसका मतलब जिसका जो अंदर का थर्माकोल है वो सही से काम कर रहा है। तो आप कोरियर या ट्रांसपोर्ट से कहीं भी मंगाते हैं इंडिया के किसी भी कोने से, तो आपके पास ये amplifier सेफली पहुंचने वाला है। बाकी ऊपर पॉली बैग होता है, इसके ऊपर कंपनी अगर आप मंगवाते हैं तो एक और पैकिंग करके भी दिया जाता है आपको। तो ओवरऑल पैकिंग से बिल्कुल आप संतुष्टि दे सकते हैं। चलते हैं, मैं कुछ और भी डिटेल आपको देता हूं। तो दोस्तों कैसे लगी वीडियो, मुझे उम्मीद है पसंद नहीं, बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। बाकी दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पूरे के पूरे सेट दिखाए, तो यहीं से मैं कोई सेट लेके जाऊंगा जो कि मेरे आंखों के सामने फिट हुआ। उसमें से जो सेट है दोस्तों वो है यहाँ पे एम टी बारह सौ। तो आपको जो है वो नेक्स्ट वीडियो यहाँ पे म्यूजिक टोन की, म्यूजिक टोन से आप देखते हैं एम म्यूजिक टोन यानी एम टी, यहाँ पे जो है वो पूरा वर्ड को निकाल के एम टी बारह सौ रखा गया है। तो इस सेट को मैं अगले वीडियो में किसी वीडियो में दिखाऊंगा, जैसे कि आपने फिटिंग देखा और यहाँ पे ट्रांजिस्टर देखे, वायरिंग देखी वहाँ पे उसकी पूरी की पूरी डिटेल। तो यहाँ पे अनबॉक्सिंग आपको मिल जाएगी। बाकी दोस्तों ओवरऑल आपको ये वीडियो कैसे लगी जरूर नीचे कमेंट बताना, पसंद आई तो प्लीज लाइक करना, शेयर करना, ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब करो, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। मिलता हूँ अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।